नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसेमंद news channel India News Uttar Pradesh Uttarakhand. और शाम के चार बज चुके हैं और चार के चक्रव्यूह के साथ मैं हूं आपके साथ आयुष चित्रांश। आज उन बड़े मुद्दों को एक बार फिर से ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट के साथ हम आप तक पहुंचाएंगे जिनका सीधा सरोकार आपसे जुड़ा हुआ है। अब लखनऊ के Hazratganj थाने में शायर munnwar rana के खिलाफ एक F I R दर्ज की गई है और इस F I R में munnwar rana पर वैमनस्यता बढ़ाने का आरोप लगा है। इस पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी खुर्रम निजामी हमारे साथ जुड़ेंगे। तो फिर वहीं आज लखनऊ के चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डे का पूरा कामकाज अडानी ग्रुप ने संभाल लिया है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे सहयोगी रवि कुमार हमारे साथ रहेंगे। तो फिर वहीं बस्ती में ग्राम प्रधान की काली करतूत का भी मामला सामने आया है और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता सतीश श्रीवास्तव हमारे साथ मौजूद रहेंगे। तो फ्रांस की घटना पे विवादित बयान देने पर शायर munnwar rana के खिलाफ गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज हो गया है और munnwar rana के खिलाफ दर्ज F I R में सामाजिक वैमनस्य फैलाने, शांति भंग करने के साथ I T act के उल्लंघन जैसे गंभीर आरोप लगे हैं। राणा पर यह F I R Hazratganj के सब इंस्पेक्टर दीपक पांडे ने दर्ज करवाई है। F I R दर्ज होने के बाद अब munnwar rana की गिरफ्तारी की भी तलवार उनके ऊपर लटक रही है, क्योंकि फ्रांस में हुए आतंकी हमले को लेकर के मशहूर शायर munnwar rana ने यह कहा था कि जुनून की कोई इंतहा नहीं होती है, हजारों बरस से इज्जत के लिए ऑनर किलिंग हो रही है। किसी मजहब के साथ खेलना दूसरे मजहब के लोगों को इस बात के लिए मजबूर करता है कि वो भी कुछ करें। इसी बयान के बाद munnwar rana पर यह मुकदमा दर्ज किया गया है। तो munnwar rana पर यह केस दर्ज हुआ है और अब उनकी मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं और अब ये कहा जा रहा है कि उनके ऊपर गिरफ्तारी की जो तलवार है वो भी लटक रही है। और अब इसी पर बातचीत करेंगे, खुर्रम निजामी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। खुर्रम, ये बताएं कि munnwar rana की मुश्किलें फिलहाल हम लोग देख पा रहे हैं फौरी तौर पर बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, F I R भी दर्ज हुई है, क्या कुछ इस F I R में कहा गया?
जी बिल्कुल, देखिए जो F I R वो गंभीर धाराओं में दर्ज हुआ है, वैमनस्यता फैलाने का मामला है munnwar rana पर, जो इसके मशहूर शायर भी हैं और इससे पहले भी उन्होंने तैश में आकर अपना जो अवार्ड था साहित्य अकादमी का उसको लौटा दिया गया था। लेकिन जो मौजूदा वक्त की बात करें, फ्रांस में जो कुछ हुआ तो उसके बाद उन्होंने खुलकर ये बात कही थी कि जो कुछ हो अगर मैं होता तो मैं भी उसका कत्ल कर देता। लेकिन साथ में ये भी बात कही थी कि अगर वो किसी भी धार्मिक शख्सियत के खिलाफ होता तो मैं उतने ही तैश में होता जितना आज मोहम्मद साहब पर तैश में हूँ। लेकिन जो बात होती है वो जिस तरीके के बयान उन्होंने दिया था उसको लेकर सरकार बड़ी गंभीरता से लिया है। उसके बाद उन पर मुकदमा गंभीर धाराओं में दर्ज कर लिया गया है। तो जाहिर सी बात है कि उन पर अब वो बड़ी मुसीबत में फंसते और घिरते नजर आ रहे हैं।
खुर्रम, थोड़ा एक बार और विस्तार पूर्वक बताएं कि munnwar rana की तरफ से दरअसल कहा क्यों गया था, क्योंकि कुछ अंश उनकी बातचीत के जो हम लोगों ने सुने उसमें तो वो इस बात को कह रहे थे कि ये किसी के भी साथ अगर हो तो फिर ये गलत हो सकता है। लेकिन चलिए मैं, मैं आपके पास दोबारा वापस आऊंगा खुर्रम। आ, तो आपको ये बता दें कि munnwar rana की मुश्किलें फिलहाल बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि Hazratganj कोतवाली में munnwar rana के खिलाफ एक मामला दर्ज किया गया है जिसमें अब गिरफ्तारी की तलवार भी munnwar rana के खिलाफ अब उनके ऊपर लटक रही है। आपको ये बता दें कि फ्रांस की घटना को लेकर के उसका पक्ष लिया गया था munnwar rana की तरफ से। हालांकि ये बात अलग है कि इसको लेकर के उन्होंने कई बातों का जिक्र किया था, लेकिन जिस तरीके से इस मामले को लेकर के विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, जिस तरीके से इस पूरे घटनाक्रम को लेकर के विरोध देखने को मिल रहा है, उस पर munnwar rana के द्वारा की गई टिप्पणी अब कहीं ना कहीं munnwar rana के लिए परेशानी का सबब बन रही है। और अब सवाल यह है कि क्या munnwar rana की अब गिरफ्तारी होगी, क्योंकि Hazratganj थाने में munnwar rana के खिलाफ ये जो मामला है वो दर्ज किया गया। एक बार फिर से रुक कर लेते हैं, खुर्रम हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ रहे हैं। खुर्रम, munnwar rana की तरफ से कहा क्या गया, क्योंकि कुछ जो बातचीत की उनके अंश हम लोगों ने सुने उसमें उन्होंने सारे धर्मों का जिक्र करते हुए ये बात कही थी कि अगर प्रोवोक किसी को भी किया जाएगा तो वो ऐसी ही बातों को करेगा, लेकिन ये जो F I R दर्ज की गई उसमें स्पेसिफिक ऐसा क्या कहा गया कि गिरफ्तारी की जो तलवार है वो अब लटक रही munnwar rana के खिलाफ?
देखिए, उनका ये कहना था कि आ, मैं मैं भी होता तो कत्ल कर देता, यानी कि जो हिंसक वारदात हुई उसका उन्होंने समर्थन किया। लेकिन अब उनका ये भी कहना है F I R दर्ज होने के बाद कि वो अपना बयान वापस लेंगे, क्योंकि उन्होंने जो कुछ भी कहा बिल्कुल सही कहा है, वो अपने बयान पर अभी भी कायम है। तो आगे किस तरीके से कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, किस तरीके से क्या वो गिरफ्तारी कब होगी, कि उन पर मुकदमा किस तरीके चलेगा, चार्जशीट कब फाइल होगी, सब भविष्य की बातें हैं। लेकिन munnwar rana अभी भी अपने स्टैंड पर कायम है। उनका साफ तौर पर कहना कि जो मैंने कहा गलत नहीं कहा और मैं अभी भी उस पर कायम हूँ। लेकिन जो बात सरकार के संज्ञान में आई और मुकदमा दर्ज हुआ वो सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि जिस तरीके से कहा उन्होंने, क्योंकि उनकी फॉलोइंग ज़्यादा है और उनको बहुत लोग सुनते हैं, तो जाहिर सी बात है कोई एक आम शख्स में और munnwar rana में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। यही वजह है कि munnwar rana पर F I R दर्ज हुई है।
हम्म बिल्कुल खुर्रम, थोड़ा सा और ये भी बताएं क्योंकि munnwar rana को हम लोग देख रहे हैं और काफी कुछ पीछे भी कुछ ऐसे वाकये रहे जिसको लेकर के munnwar rana बड़ा खुलकर बोले हैं और उस दौरान भी इसी तरीके के जो विवाद हैं वो देखने को मिले थे, लेकिन इस बार F I R दर्ज होना, क्या हम ये मान के चलें जाहिर तौर पर कि इस बार मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही munnwar rana की? खुर्रम, क्या आप सुन पा रहे हैं? चलिए, खुर्रम से लगता है हमारा संपर्क टूट गया, हम दोबारा कोशिश करेंगे खुर्रम के पास जाने की। तो आपको बता दें कि Hazratganj थाने में munnwar rana के खिलाफ F I R दर्ज की गई है और अब सवाल यह है कि munnwar rana की क्या इस बार गिरफ्तारी होगी, क्योंकि जिस तरीके से फ्रांस के अंदर जो कुछ हुआ उसको लेकर के जो उनका बयान था वो आज भी उस पर कायम है। इस बात को भी कह रहे हैं कि मेरे खिलाफ जो F I R दर्ज की गई है उसके बावजूद भी मैं अपने बयान से पीछे नहीं हटने वाला हूं, मैं अपने बयान पर अभी भी कायम हूं, क्योंकि मैंने जो कहा वो सही कहा, उसमें मैंने कुछ भी गलत नहीं कहा और मैं मेरे खिलाफ जो F I R दर्ज की गई है उस उसको लेकर के भी munnwar rana की तरफ से कहा गया कि मैं तैयार हूं, मेरे खिलाफ जो भी कार्रवाई होती है, क्योंकि मैं अपने बयान पर अभी भी कायम हूं। तो Hazratganj थाने में munnwar rana के खिलाफ F I R दर्ज की गई है और अब F I R दर्ज होने के बाद जाहिर बात है कि जो munnwar rana है उनकी मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि आ, फ्रांस के अंदर जो घटना हुई उसको लेकर के munnwar rana की तरफ से ये बात कही गई थी कि मैं या कोई भी और शख्स जो उस धर्म से जुड़ा हुआ है, अगर उसके धर्म के खिलाफ इस तरीके की टिप्पणी की जाती है तो फिर वो इसके खिलाफ ऐसे ही बातों को कहेगा। खुर्रम हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ रहे हैं। खुर्रम, आ, क्योंकि पिछले भी कई बयान हम लोगों ने munnwar rana के देखे और पिछले कई वाक्य ऐसे रहे जिस पर खुल करके munnwar rana बोले और उस वक्त भी बड़ा विवाद munnwar rana के इन बयानों को लेकर के था। इस बार मुकदमा दर्ज होना munnwar rana के खिलाफ, क्या ये हम मान के चलें कि उनकी मुश्किलें अभी बढ़ती हुई नजर आ रही हैं?
जी बिल्कुल, देखिए मुश्किलें बढ़ती ज़रूर नज़र आ रही है, लेकिन कब से बढ़ेंगे ये अभी जांच, ये अभी आगे का विषय है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि F I R दर्ज हो गई, यानी कि अब इसकी तहकीकात होगी और जो बयान उन्होंने दिया है वो तमाम सोशल मीडिया पे मौजूद है, यूट्यूब पे मौजूद है, तो बयान निकालने में पुलिस को ख़ास दिक्कत नहीं होगी। लेकिन उसके बाद ये बात ये होती है कि जब munnwar rana साहब से पूछा गया कि आपने जो बयान दिया उसके बाद आप पर F I R इन इन गंभीर धाराओं में दर्ज हुई, तो उनका साफ कहना था कि जो मैंने कहा सही कहा और सच कहा, तो जाहिर सी बात है मैं पीछे हटने वाला नहीं हूँ, यानी कि वो अपने स्टैंड पर कायम है। अब जो आयोग होगा वो किस तरीके से मामले को आगे ले जाता है, तफ्तीश में क्या कुछ निकालता है, जो चार्जशीट सबमिट करेगा, फाइल करेगा, उसमें क्या कुछ होता है और जो धारा है उसको कैसे सब्सटीट्यूट करता है, ये बात, ये भविष्य की बातें। लेकिन एक बात ज़रूर है कि munnwar rana की दिक्कतों में इजाफा ज़रूर होता हुआ नजर आ रहा है।
हम्म बिल्कुल, लेकिन खुर्रम ये बताएं कि ये जो F I R है वो किसकी तरफ से दर्ज करवाई गई और इसमें आगे अभी क्या कार्रवाई फिलहाल की जा रही है? क्या ये अभी F I R दर्ज हुई है, अभी हम ये इंतजार करें कि इसमें कार्रवाई क्या होती है, या फिर munnwar rana का ये कहने के बाद कि देखिए मैं अपने स्टैंड पर अभी भी कायम हूं, तो अब हम ये मान के चलें कि बहुत जल्द देखने को मिलेगा कि कोई कार्रवाई बड़ी हो सकती munnwar rana के खिलाफ, और ये F I R दर्ज किसकी तरफ से करवाई गई, थोड़ा इसको भी स्पेसिफिक तरीके से बताएं खुर्रम।
देखिए लखनऊ का Hazratganj थाना है, उसमें F I R दर्ज हुई है। एक सिपाही है उसके उसने F I R दर्ज कराई। उसने कहा कि जब मैं सोशल मीडिया पर था तो मैंने वहाँ के बयान देखे और उसके बाद ही ये बयान दर्ज हुआ। तो जाहिर सी बात है कि जो state sponsored F I R से एक तरीके से कह सकते हैं, क्योंकि जब पुलिस F I R दर्ज कराती है कोई आदमी वॉलंटरली आगे नहीं आया है, कोई शख्स, आम आम शख्स या ख़ास शख्स, लेकिन एक पुलिसकर्मी ने F I R दर्ज कराई, तो जाहिर सी बात है कि मामला मामला आगे बढ़ चुका है, F I R दर्ज हो चुकी है, धाराएं गंभीर हैं। अब munnwar rana अपने को कैसे डिफेंड करते कर सकते हैं या करते हैं, लेकिन ये बात बिल्कुल साफ है कि वो कह चुके हैं कि वो अपने बयान पर कायम है। तो जाहिर सी बात है कि आ, मामला आगे बढ़ा ज़रूर है, लेकिन अब आ, कब उनसे पूछताछ होती है, कब क्या पुलिस समझती है कि उनसे पूछताछ करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, चार्जशीट क्या सबमिट करती है या फिर उनको एक मौका देती है कि अगर आप बयान वापस लेंगे या नहीं लेंगे, तमाम बातें हैं। लेकिन हाँ, एक बात ज़रूर है कि उनकी दिक्कतों में इजाफा जल्द हो सकता है।
बिल्कुल, तो खुर्रम, क्या हम ये मान के चलें कि अभी ये मामला और ज्यादा खींचेगा, क्योंकि munnwar rana तो स्पष्ट तौर पे कह रहे हैं, जैसा कि आपने अभी भी बताया कि वो अपने स्टैंड पर अभी भी कायम है, यानी कि उन्होंने जो बयान दिया भले ही उनके खिलाफ गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज हो रहा हो, लेकिन वो अपने बयान से पीछे नहीं हटने वाले हैं। यानी कि ये बात तो munnwar rana ने स्पष्ट कर दी कि वो आज भी अपने उस बयान पर कायम है और ये कहीं ना कहीं हम मान के चले कि इस मामले को अभी और ज्यादा खींचेगा, इस मामले को अभी और ज्यादा तूल देगा कहीं ना कहीं munnwar rana का ये स्टेटमेंट।
देखिए, munnwar rana को जितना मैंने देखा और समझा और जितनी मैंने उनसे बातचीत हुई है उसमें साफ है कि वो बहुत कम मरतबा ऐसा होता है जब अपने बयान से वापस होते हैं। अमूमन munnwar rana अपने बयान से वापस नहीं होते हैं और इस बार भी वैसे ही साफ तौर पर दिख रहा है। जहाँ तक munnwar rana की हम बात एक बार फिर मैं ज़रूर कहूँगा कि munnwar rana ने जो बात कही थी, तमाम हम लोग को इंटरव्यू भी उन्होंने दिया था और उसमें भी ये साफ तौर पर लिखा कहा था कि अगर किसी भी धार्मिक शख्सियत के, किसी धर्म की शख्सियत के खिलाफ या फिर कोई आराध्य के खिलाफ अगर कुछ कहीं होता है तो तैश आना स्वाभाविक है और वो भी कत्ल कर देते। लेकिन उन्होंने अपना गुस्सा ज़रूर जाहिर किया, लेकिन गुस्से में बहुत आगे निकल गए। अगर वो यहाँ तक कह गए कि मैं भी कत्ल कर देता अगर मैं होता तो, यानी कहीं ना कहीं आप वायलेंस को बढ़ावा दे रहे हैं।
हम्म
और जैसे कि अगर आप मोहम्मद साहब पर उन्होंने कही थी बात, और मोहम्मद साहब ने यहाँ तक बात कही थी कि कोई बुरा करे तो उसका बुरा मत करो, उसका भलाई करो, तब जाके उसके जहनियत बदलती है, उसका दिलो दिमाग बदलता है।
हम्म
मुनव्वर साहब उनको मुनव्वर मोहम्मद साहब का जो अपमान हुआ उनके हिसाब से उस पर तो वो नाराज थे, लेकिन जो उनकी सलाह थी आ, उनकी मोहम्मद साहब की, उसको नज़रअंदाज कर गया, उसको दरकिनार कर दिया उन्होंने।
बिल्कुल।
और उसके बाद तैश में आकर सब बातें कही थी।
हम्म चलिए खुर्रम, मैं आपको इस बीच रोक रहा हूं।
लेकिन अभी।